छोटा ओडेपूर तालुका के एक गाउं में शिक्षक द्वारा 14 साल की मुख बधर लड़की पर गुजारे गए दूश कर्मय की गटना के बाद पुलिस द्वारा ये गटना को गंबिरता से लेते हुए शिक्षक को पकडने की दिशा में सगन कारेवा ही जारी की है शिक्षन और शिक्षक जगत को शर्मशार करता किस्सा प्रकाश में आया है जिसमें छोटा ओडेपूर तालुका में नराधम शिक्षक द्वारा अपनी हैवानियत का किस्सा प्रकाशित करते हुए संसकार के पाठ पढ़ाने के बदले एक मासुम लड़की को अपनी हवस का शिकार बनाय गया चौता साल की मुक बधिर यानि की बोल नहीं सकती और मंद बुद्धी की मासुम लड़की को अपनी हवस का शिकार बनाते हुए दोलरिया गाउ के शिक्षक के तौर पर फर्ज अदा करता वैसा शिक्षक बाबू राठवा ने लड़की को जबरन दुशकर्म गुजारते हुए उस पर बलातकार गुजारा गया है फिल्हाल ये लंपट और दुशकर्मे शिक्षक फरार है पुलिस द्वारा इस संदर में सगन तहकीकात जारी की गई है 26 जुलाई के दिन मुकबदिर लड़की को अपन पढ़ाई के बहाने से शिक्षक के तौर पर फर्ज अदा करता वैसा अपराधी बाबू रुपला राठवा वहाँ पर आया था और परिवार जनों के गर के पीछे के खेत में उसे ले जाकर दुश कर्मा गुजारा गया जहां बाद परिवार ने पुलिस थाने शिकायत दर्श करवाते हुए सगन तहकीकात जारी की गई है तो वही इस संदर्व में अब D.Y.S.P. सहित जिल्ला महिला मोर्चा की प्रमुख मलका बेन पटल ने भी शिक्षप को जल से जल पकडने की रिचा में कारे वही की जाए वैसी बात कही थी अब बेटी पड़ाओ पारेक्राम चे ने आपड़ा जिल्ला मा आपड़ा खोटल पुल थालो कामा एक निल्मेन या घटना बनीचे एक सिक्षप के एक नानी बाढ़की पर बलात कार करियो चे तो वह बापती शुक्त आएक खुब ज दुखनिया बाबच्चे अन न थव जोईए आजे जियारे आपड़े बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ अनो जुम्बेश चलावी ने आपड़ेक आविरिते एक मैसेज पहुचारता होई अने वा एमा पन आवी जोईक दुखनिया घटना बनती होई तो मारा माध्यम तु एटलूच कैस के जे आप पिडिता चे एने आपड़े चोकास प्रत्य तपास करी ने निया एपड़ावानों हो मारा माध्यम ती चोकास ती प्रयात्म करीस। पिडिता आप इस मारा मंत बन आपड़ावरा ने दुल्ता बनाव बनी शे जे मा आरोपी बाबु बाहराट वाई राठवा ये पोते शिक्षक शक्षक शे तेणे भौग बनार ना गरे तेनी चाति रूस कर्म करेल शे जे बाबदनी फरियात जोज पोलिस करेशन मा दाक् पिहाल फराल से लिए